हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए Vanila ice-cream की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ एक मोटे तले की गंजी ली है, उसमें एक लीटर दूध डाल करके गैस के ऊपर चढ़ा दिया है। मैं यहाँ तेज़ आंच में ही दूध को गाढ़ा कर रही हूँ और ये दूध जब तक एक लीटर से आधा लीटर ना हो जाए इसको चलाते ही रहना है। और ये जो किनारे में मलाई जम रही है इसको निकाल निकाल करके दूध में ही डालते जाना है। और ये दूध हमारा काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब इसी पोजीशन में मैं यहाँ एक कप शुगर डाल रही हूँ। आप चाहें तो शक्कर कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। अब शक्कर डाल के इसको कंटिन्यू चलाते रहना है। शक्कर डालने के बाद थोड़ा दूध पतला दिखने लगता है, इसलिए मैं यहाँ तेज़ आंच में ही दूध को गाढ़ा कर रही हूँ, क्योंकि ये स्टेप थोड़ा टाइम टेकिंग है, इसलिए खड़े होकर की आप इसको तेज़ आंच में करेंगे तो जल्दी हो जाएगा। अब यहाँ देखिए दूध काफ़ी गाढ़ा हो चला है। इसको एक लीटर से आधा लीटर दूध कर लेना है। ये बहुत अच्छा दूध गाढ़ा हो जाएगा तभी हमारी अच्छी आइसक्रीम जमेगी। ये देखिए दूध बहुत अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। अब मैं यहाँ गैस को बंद कर दूँगी और थोड़ा देर दूध को ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जब दूध ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम एक ऐसा स्टील का बर्तन लेंगे, या आपको जिसमें आइसक्रीम जमाना है उसको आप ले सकते हैं। ये जो दूध गाढ़ा हुआ था उसको मैं इस बर्तन में डाल रही हूँ। अब ये मैं ये हमारी secret Ingradient एक कप मलाई है। ये मलाई ज़्यादा दिन की नहीं होनी चाहिए, दो दिन की ही मलाई काफ़ी अच्छी रहेगी। अब मैं पूरी मलाई को उस दूध में मिक्स कर दूँगी। जो इसमें गांठें वगैरह थोड़ा मलाई की है इसको भी फोड़ करके अच्छे से मिक्स कर देना है। ये देखिए मैंने बहुत अच्छे से मलाई को मिक्स कर दिया है दूध के साथ। अब इसके ऊपर हम एक सिल्वर फॉइल लगाएंगे। जैसा मैंने एक सिल्वर फॉइल लिया है, सिल्वर फॉइल को अच्छे से लगा देंगे जिससे बर्फ़ नहीं जम पाए, इसलिए सिल्वर फॉइल लगाते हैं।
अब मैं इसको ढक्कन से अच्छे से बंद कर दूँगी और इसको मैं फ्रीज़र में रख दूँगी। अब मैं मिक्सी का ऐसी ब्लेड वाला जार ले रही हूँ। इसमें हमको फेंटना है आइसक्रीम। चार से पाँच घंटे बाद आइसक्रीम को बाहर निकाल लेंगे फ्रीज़र से। और ये देखिए, ऐसी आइसक्रीम हमारी जमेगी, आधी लिक्विड रहेगी और आधी जमी हुई। तो हम इस आइसक्रीम को अच्छे से मिक्स करके इस वाले जार में डाल देंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करिएगा। और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अब हम मिक्सी को बंद करके अच्छे से चला लेंगे। ये ऑप्शनल है वनीला एसेंस, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। मैं यहाँ 10 से 12 बूंद वनीला एसेंस डाल रही हूँ। इसको फिर से चलाएंगे और इसका टेक्सचर आप देखिएगा कैसा है। बिल्कुल आपको वैसा जब तक टेक्सचर नहीं आ जाता जब तक मिक्सी को चलाते रहेंगे। ये देखिए, मैं मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसका टेक्सचर कैसे, ये देखिए, ये बिल्कुल क्रीमी सी आइसक्रीम लगने लगती है। अब मैं उसी बर्तन में फिर से जमाने के लिए पूरा आइसक्रीम का बैटर डाल रही हूँ। अब इसको अच्छे से डाल करके टैप कर लेंगे, जिससे जितने भी एयर बबल्स वगैरह होते हैं वो हट जाएं। फिर से इसके ऊपर वही सिल्वर फॉइल लगा करके ढक्कन को बंद करके फ्रीज़र में रख देंगे पूरी रात के लिए। पूरी रात के लिए रख दिया था मैंने। अब दूसरे दिन मैंने आइसक्रीम को ओपन किया। ये देखिए कितनी बढ़िया आइसक्रीम जमी है। मतलब ये आपके मार्केट से भी अच्छी आइसक्रीम जमी है। इसका टेक्सचर और टेस्ट बहुत अच्छा है। ये सारी चीज़ें हमारे घर में अवेलेबल होती ही हैं। तो आप फटाफट Vanila ice-cream बनाइए और गर्मी में आइसक्रीम को एंजॉय करिए। आइसक्रीम के ऊपर अगर चॉकलेट सिरप से गार्निश कर देते हैं तो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है आइसक्रीम और देखने में भी बहुत ही अच्छी लगती है आइसक्रीम। तो आप आइसक्रीम बनाइए और अपना अनुभव हमारे साथ शेयर करिए।